नमस्कार, जोहार आप सभी को। झारखंड के हाई स्कूल के सिलेबस को हम लोग पूरे आसान भाषा में पूरे सिलेबस को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मैथ और फिजिक्स के सिलेबस को इस वीडियो में देखेंगे तो चलिए वन बाय वन सारी चीज़ों को देखते हैं। उससे पहले आप लोगों से मैं आपकी राय, आपके ओपिनियन की अपेक्षा रखता हूं। नीचे कमेंट करके जो है आप बताइएगा। अगर आपको झारखंड हाई स्कूल के फिजिक्स और मैथ्स के बुक लिस्ट चाहिए, यानी कि कौन से बुक्स पढ़कर आप जो है हाई स्कूल को क्रैक कर सकते हो, तो नीचे कमेंट करके उस बुक जो है अगर आपको चाहिए होगी तो आप नीचे कमेंट करके बुक लिख दीजिएगा, तो उसके ऊपर एक वीडियो बन जाएगा। तो नीचे कमेंट करके आपको बुक लिखना है। तो चलिए झारखंड हाई स्कूल के सिलेबस को हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले यहाँ से आपको दिख रहा होगा ये जो पेपर है, यानी कि प्रश्न पत्र वन है। तो यानी कि कुल मिलाकर बात यह है कि पेपर वन और पेपर टू, दो पेपर की परीक्षा आपसे ली जाएगी। तो पेपर वन में देखिए क्या है, ये क्वालिफाइंग मार्क्स है, यानी कि टोटल जो प्रश्न पूछे जाएंगे एग्जाम में वो दो सौ एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें आपको एनी how, यहाँ से आपको मैं दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे नीचे यहाँ पे उन्होंने बता रखा है कि आपको क्या करना है। यहाँ से मैं दिखा देता हूँ, वेट अ मिनट, देखिए यहाँ से आपको दिख रहा होगा, देखिए तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त नहीं होगा तो आप पास नहीं होगे, यानी कि दो सौ नंबरों में अगर दो सौ का तैंतीस प्रतिशत आप निकालते हो तो आपको यहाँ से वेट ए मिनट में दिखा दूँ, देखिए दो सौ का तैंतीस परसेंट कितना होगा आप पता कर सकते हो। देखिए हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे तो कितना हो जाएगा, सिक्सटी सिक्स नंबर आपको लाने हैं दो सौ में। तो इतना नंबर आप ले आते हो, लेकिन ये नंबर ऐड नहीं होंगे, सिर्फ क्वालिफाइंग है ये। तो पेपर वन में देखिए हिंदी से पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, अनुच्छेद से, व्याकरण से पचास प्रश्न पूछे जाएंगे और सौ नंबर जो है झारखंड के जीके से पूछा जाएगा। झारखंड जीके में क्या क्या होगा वो देख लीजिए। साइंस के कुछ क्वेश्चंस होंगे, कुछ क्वेश्चन रीजनिंग के भी होंगे और झारखंड राज्य से संबंधित प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें कि झारखंड का भूगोल, इतिहास, सभ्यता, संस्कृति, भाषा, साहित्य, ये सब आप नोट डाउन करते जाइए अपने पेन पेपर पे, ताकि आप इसकी तैयारी जो है यूट्यूब के कुछ वीडियो से भी देखना चाहते हो तो वहाँ से देख पाओगे। झारखंड में क्या खान है, क्या कहाँ पे कौन से स्थान है, खनिज, राष्ट्रीय आंदोलन में झारखंड का क्या योगदान था, जो बिरसा मुंडा ने योगदान दिया था, सिद्धू कानू ने योगदान दिया था, और भी बहुत सारे लोग यहाँ पे थे, तो उनके बारे में आपको जानकारी रखनी होगी। खेल खिलाड़ी यहाँ पे कौन है, व्यक्तित्व, पर्सनालिटी और नागरिक उपलब्धियाँ क्या क्या उन्होंने हासिल करी है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के सभी विषय इसमें शामिल हैं। अब बात करेंगे सेकंड पेपर की। तो सेकंड पेपर के लिए मैं डायरेक्ट आपको यहाँ से दिखा देता हूँ सेकंड पेपर यानी कि मैथ और फिजिक्स का क्या रहने वाला है। तो यहाँ से आप देख सकते हो मैथ्स और फिजिक्स के लिए पहला पेपर क्या होगा, इसमें फिजिक्स का होगा जो कि 75 मार्क्स का होगा और 75 आपका क्या होगा, मैथमेटिक्स के पेपर से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो चलिए वन बाय वन सारी चीज़ों को देख लेते हैं। जनरल फिजिक्स में देखिए क्या क्या पूछा जाएगा। वेक्टर और इसके जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपसे पूछ लिया जाएगा। रिलेटिव वेलोसिटी क्या है, इससे प्रश्न पूछे जाएंगे। यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या है, वर्क एंड एनर्जी क्या है। मैं आप लोगों को बताता हूँ एनसीईआरटी से क्लास नाइन टेन को पहले आप वर्क एनर्जी पढ़ लीजिए, उसके बाद आप इलेवन ट्वेल्थ के बुक को छूना। Power, gravitation, escape velocity, Kepler's law, ये सब सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। और planetary motion, elementary idea of surface tension, यहाँ से देख सकते हो, angle of contract, velocity, elementary ideas, ये सब पच-, आपको जो है प्रश्न पढ़ लेने हैं। रिलेटिविटी में देखिए आपसे जो जो प्रश्न आएंगे वो यहाँ से आप देख सकते हो। स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी और, और भी यहाँ पे जो हैं आप इन चीज़, सारी चीज़ों को स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो। पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी जो गूगल ड्राइव की है वो मैं आप लोगों के साथ लिंक साझा कर दूंगा, शेयर कर दूंगा। आगे देख लीजिए, हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स को पढ़ना है आपको। काइनेटिक थ्योरी ऑफ जो गैसेस है, जीरोथ लॉ है, थर्मोडायनेमिक्स का first law of thermodynamics, isothermic, इन सारी चीज़ों को आपको पढ़ लेना है। सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, तो इनको अच्छे से पढ़ना है। आगे देखिए ऑप्टिक्स भी आपको पढ़ना है, क्लास टेंथ के ऑप्टिक्स को जरूर पढ़ लें, उसके बाद इन चीज़ों को पढ़ना है आपको। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और मैग्नेटिज्म से प्रश्न पूछे जाएंगे। करंट इलेक्ट्रिसिटी से, जिसमें कि किरचॉफ लॉ है, इसका एप्लीकेशन क्या है, व्हीटस्टोन ब्रिज क्या होता है, heating effect of current, Biot Savart law, Faraday का लॉ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का, लेंस का लॉ है, ये सब सारे प्रश्न आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी से पूछे जाएंगे। बात करते हैं एटॉमिक और न्यूक्लियर फिजिक्स की, तो इससे भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें structure of atom, Bohr's theory of hydrogen atom, ये सब प्रश्न आपसे पूछ लिए जाएंगे। अब बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में, इसमें देखिए और बहुत सारे प्रश्न हैं, P N P, N P N, इनसे प्रश्न पूछे जाएंगे। बेसिक लॉजिक और जो ट्रूथ टेबल है वो आपसे प्रश्न पूछ लिया जाएगा, फिजिक्स की बात हो रही है यहाँ पे। अब बढ़ते हैं पेपर टू यानी कि मैथमेटिक्स में क्या पूछा जाएगा। अलजेब्रा में आपको पढ़ना है सेट एंड थ्योरी, याद रखिएगा सेट एंड थ्योरी को आपको टेंथ ट्वेल्थ में जो सेट थ्योरी था वो पढ़ लेना है। इसके अलावा ग्रेजुएशन में जो आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा था सेट थ्योरी उसको जरूर पढ़ लेना है। थ्योरी ऑफ इक्वेशन को पढ़ लेना है, relation between roots and coefficient, transformation of equation, symmetric function of root, ये पढ़ लेना है आपको। डिफरेंशियल कैलकुलेशन पढ़ना है जिसमें function, continuity and differentiability, class twelfth को बिल्कुल कंप्लीटली पढ़ जाइए। सक्सेसिव डिफरेंशिएशन पढ़ना है, लेबनिज थ्योरम पढ़ना है, पार्शियल डिफरेंशिएशन, यूलर्स थ्योरम पढ़ना है और टेंगेंट और टेंजेंट और नॉर्मल को आपको पढ़ लेना है। यहाँ पे थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है। इंटीग्रल कैलकुलस पढ़ना है जिसमें कि आपको indefinite integration of trigonometry, rational and irrational function, properties of defined integral, ये सारे चीज़ों को आपको पढ़ लेना है। फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री को भी पढ़ लेना है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में देखिए standard equation of parabola, ellipse, hyperbola, tangent and normal को पढ़ना है। याद रखिएगा डायमीटर जो है एक्सक्लूडेड है, यानी कि ये हटा दिया गया है।
कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री थ्री डायमेंशन में क्या-क्या पढ़ना है देख लेते हैं एक, एक बार। डिफरेंट जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है और relation between them, direction cosine, ये आपको पढ़ लेना है। ट्रिगोनोमेट्री में डी मॉइवर्स थ्योरम पढ़ना है, इसका एप्लीकेशन पढ़ना है, कॉम्प्लेक्स आर्गुमेंट पढ़ना है, जॉर्जी सीरीज पढ़ लेना है, समीशन ऑफ सीरीज पढ़ लेना है। तो ये ट्रिगोनोमेट्री का था। बाय द वे आप लोगों से मैं जाते जाते एक छोटा सा प्रश्न पूछूंगा, सिंस आप फिजिक्स और मैथ्स के स्टूडेंट हो तो नीचे कमेंट करके अगर वीडियो यहाँ तक देख लिए तो दो क्वेश्चन का जवाब जरूर देना। X to the power zero की वैल्यू क्या होगी? दूसरा प्रश्न है आपको, आपको बस ये बताना है सूडो फोर्स क्या होता है। ये पी से स्टार्ट होता है इसके स्पेलिंग, ठीक है। सूडो फोर्स क्या होता है, नीचे कमेंट करके ये दोनों का आंसर आप लोग जरूर दीजिएगा, मैं आपके आंसर का इंतजार करूंगा। प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक जो हाई स्कूल की तैयारी कर रहे हैं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.